डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी ग्रीन पार्टी के रानमार कनेडियन पार्लिमेंट की स्पीकर बनने के लिए पूर उमीर कहती हैं 2015 में मौका गवा दिया था टॉरंटो शेहर में फारी के बाकियात में बाच अफराद जखमी हो गए, जखमी अफराद में दो खावतीन और तीन मर्ट शामिल है एंडी पी रानमार जगमीत सिंग का कहना है, वो इंतखाबी नताज से मुतमई नहीं है कैनिडा भर में हालोविन की तयारियां जारी, जी टी ए में शदीद बारिशियों और मौन्ट्रियाल में सेलावी सुरतिहाल का खत्रा, इंवार्मेंट कैनिडा ने इंतवार जारी कर दिया सोशल मीडिया की वेबसाइट चूटर की इंतिजा में ने सियासी इश्टिहारात की अश्याद पर पावंदी लगाने का ऐलाम कर दिया पावंदी 22 नवंबर से नाफिस होगी अमरीकी एवान नुमाइदगान में तर्की को नसल कुष करार देने की कराऱदात मझसूर एवान नुमाइदगानने सरकारी स्टा पर सलटनित उस्मानिय को 90 की दहाई किया कावाथ के वह रस तक अर्मिनी आई कावं की नसल कुषी का मुर्तक although दिया है मगबूसा कश्मी की तारीख में एक और सियाहतरीन दिन रियास्त को दो हिस्सों में जम्मू कश्मीर और लद्दाफ में मजजाता तोर पर तक्सीम किया जा रहा है हैडलाइंस आपने जॉनी खबरों की तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बाद सब्सक्राइंस करेंगे स्ब्सक्राइंस आपि नारएंस आप्सक्श को स्बस्ड़ लगाएंस मैं ए तो सुर्व आंष्ट चूलीन कानदा प्र जा प्रस्वाराइंस स्वामी काशी गुरुजी का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं स्वामी काशी गुरुजी is a specialist in bringing back your loved ones He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours आपके depression, family, court problems और बेशमार मसाइल के हलका दावा करते हैं स्वामी काशी गुरुजी से राप्ता कीजिए 647-765-6311 एड्रेस 565 मारकम रोड स्कारब्रो कुछ बात करेंगे ग्रीन पार्टी के रानुमा एलेक्स्पित मैंने कहा है कि वो हाउस आफ कॉमेंस के अगली स्पीकर बनने के लिए इंतखाबास लडने के बारे में सोच रही है मजीज जानते हैं इस रिपोर्ट में ग्रीन पार्टी के रानुमा एलेक्स्पित मैंने कहा है कि वो हाउस आफ कॉमेंस के अगली स्पीकर बनने के लिए इंतखाबास लडने के बारे में सोच रही है मैंने मुकामी मीडिया को एक इंटर्वियू में बताया कि ये मेरी दिल्चस्पि है ये कहना गलत होगा कि इसमें मुझे तवील अर्से से दिल्चस्पि नहीं थी मैं का कहना है कि उन्हें 2015 में उसका मौका मिलाता ताहां इस वक्त वो पैरस में मौलिया आतिया लूटी के हवाले से एक बैनलफामी कॉनफरंस में शिर्कत के लिए मौजूद थी कैनाडा में स्पीकर के उमीबारों के लिए वोटिंग के दौरान अरकीने पार्लिमेंट का हाउस आफ कामन्स के चेंबर में मौजूद होना जरूरी है इस काम में मैं की दिल्चस्पि वजीर आसम जस्टिन प्रूडो के लिए खुशाइन खबर हो सकती है जिसकी अकलीती हुकूमत चाहेगी के हिस्ब खिलाफ के एक बहुत बड़े बेंच का मुकाबला करने के लिए तमाम लिबरल अरकीने पार्लिमेंट को वोटो के लिए मौजूद हो टॉरंटो से खबर शामल करेंगे आपको बताएं टॉरंटो शहर के शुमाल मगरिबी अलाकों में फारिंग के तबादले में पाच अफराज जखमी हो गए पुलिस ने जाए वकुआ से बीस से ज़ादा गोलियों के खोल बरामत कर लिए और मुच्तबा अफराद का पता लगाने में अवाम से मदद मांग रहे हैं तॉरंटो शहर के शुमाल मगरिबी अलाके में फारिंग के तबादले में पाच अफराज जखमी हो गए हैं पुलिस के कहना है कि सुब साड़े साथ बजे के बाद उन्हें ट्रेट्री ड्राइब और ब्लैक क्रिक ड्राइब के लाके क्लियर व्यू हाइट्स रोड पर वाके एक अपास्में कॉंपलेक्स से वाकिक इतला मौसूल हुई पुलिस और मतासरीन सब काउंपलेक्स के दालान में थे जब तीन मुश्टबा अफराद सामने आए और उन में से दो ने गुरुप पर फारिंग कर दी चार अफराद को स्पटाल मुनतकल किया गया जन मिसे तीन के हवाले से पैरामेडिक्स का कहना है कि उनकी चोटे संगीन से लेकर तशवीश नाक है पुलिस के कहना है कि पाँछवा शक्स मुकामी स्पटाल मिला आया गया जो गोली लगने से जखम हुआ था पुलिस के मताबिक 16 और 17 साल की दो खावतीन और 16 से 18 साल की उमर के तीन मर्दों को निशाना बनाए गया पुलिस ने जाय वकुआ से 20 से जादा गोलियों के खोल बरामत कर लिया और मुश्टबा अफरात का पता लगाने में आवाम से मदद मांग रहे हैं खबर शामल कर लेते हैं आपको बताएं एंड़ीपी के रहनुमा जगमीज सेंग ने कहा है कि वो इंतखावी महिम के साथ खड़े हैं जो नहों ने और उनकी जमात ने चलाई थी ताहम वो इंतखावी नताइच से मुतमें नहीं है अन्ड़ीपी के रहनुमा जगमीज सेंग ने कहा है कि वो इंतखावी महिम के साथ खड़े हैं जो नहों ने और उनकी जमात ने चलाई थी ताहम वो इंतखावी नताइच से मुतमें नहीं है उनका ये बायान ऐसे वक्त में सामने आया है जब उनकी जमात के बहुत से नुमाइंदों की जानब से उनकी इंतखावी मुहिम पर संधीज़गी से गोर करने का मुतालबा किया जा रहा है ओटवा में एक मीडिया इविंट के दौरान जहां संध को कौकस से मेंबरान और हारने वाले उमीदवारों से मुहिम के हवाले से तबादा ख्याल करना था इस दौरान पार्टी की हार के हवाले से कई सबलात उठाए गए सिंग का कहाना था कि ये सब जिन्दगी का हिस्सा है हमने सक्ट जिद्व जहत की थी और आइंदा भी करेंगे उनका कहाना था कि मैं इंटखावी नताइश से मुतमाइन नहीं हूँ मजीद NDP's के रहनुमाओ को जीतना चाहिए था सिंग को इंतखावाद की राद डांस करने पर भी शरी तनकीद का सामना करना पड़ा जब बहुत से NDP के उमीदवार हार गए थे चैनेड़ से खबर शामल कर लेते हैं आपको बताएं कैनेड़ा भर में हॉलोविन की तयारियां की जा रही हैं जबके उसके साथ-साथ चैनेड़ा के कुछ हिस्से हॉलोविन के खोफनाव मौसम का सामना करने की तयारियां कर रहे हैं मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में कैनिडा भर में हॉलोविन का तहवार मनानी की तयारियां जारी हैं जबके उसके साथ कैनिडा के कुछ हिस्से हॉलोविन के हौफ के मौसम का सामना करने की तयारियां कर रहे हैं ये तबको की जा रहे है कि जी टी ए में मौसम सर्द रहेगा जब के पेश गोई करने वालों ने सुबाई धारों लोकुमत के शुमाल में वाके अलाकों में बर्फबारी का इमकान जाहर किया है इन्वार्मेंट कैनिडा की जानिब से इंतिबाद जारी करते हुए कहा गया था कि टॉरंटो में जुम्मे तक बारिशें हो सकती है एजनसी की जानिब से कहा गया है कि टॉरंटों में जम्राग की दोपहर तक 30-50 मिली मीटर बारिश मतवक्य है जबके हालोविन की रात को चंद लाकों में 70 किलो मीटर तक हवाई चल सकती है माहीडीन aí मौसमयात का कहना है कि हालोविन के मौके पर खत्रे की कोई बात नहीं है دوسी जाने मौनև बारिज की मेर की जानिब से ऐलान किया है कि मौन्टरियाल में हालोविन के हावाल Improveات मनसूप कर दी गई है क्योंके खौफनाग मौसम की पेच गोई है जिसमें तेज बारिश और तेज आंधी शामल है इन्वार्मेंट कैनेडा ने शहर और अलाके के लिए बारिश के अंतबाद जारी किया है जिसमें जुम्राथ की रात और जुम्मे की सुब के दर्मयाद 40-70 मिलिमीटर बारिशें हो सकती है जिसके साथ हवाओं की रफ़तार 80 किलो मीटर फी घंटा होगी वेदर एजनसी ने खबरदार किया है कि लोगों को सलावी सूरतहाल का सामना करने के लिए तयार रहना चाहिए आगे बढ़ते हैं खबर शामल करेंगे आपको बताया गहर मुल्की खबरसाइदार के मताबक टूटर ने पैसो के एवस सियासी इस्तहाराद चलाने पर पाबंदी आयद कर दी है जो 22 नवंबर से नाफिस होगी वजी चानते हैं इस रिपोर्ट में सोशल मीडिया की वेबसाइट टूटर की इनतिजामी ने सियासी इस्तहाराद के अशाद पर पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया गेर मुलकी खबरसाइदारे के मताबक ट्यूटर ने पैसों के वस सियासी इस्तहाराद चलाने पर पावंदी आयत कर दी है जो 22 निवंबर से नाफिस होगी ट्यूटर के सीई ओ जैक डॉरसी ने एक बयान में कहा है के इंटरनेट पर इश्तहाराद कारूबारी तबके के लिए बहुत ताकतवर और मौसर जरिया है लेकिन ये ताकत सियासत के लिए खतरात का बाइस बनती है इंटरनेट पर सियासी इश्तिहरात से आवामी बहसों मुबासे के लिए नए चलेंजिस पैदा हो रहे हैं जिन में गुमराकुन और गैर मुस्दिका इतलाद भी शामिल है जैक डॉर्सी ने कहा कि हम सारफीन को गुमराकुन मौलुमात प्हलाने से रोपने के लिए सख्ट कोशिशे कर रहे हैं मगर जब कोई हमें मौफ़ा दे कर ये तवक्व करें कि हम लोगों को उनके सियासी इश्तिहरात देखने पर मजबूर करें तो ये मुनासिब नहीं अमरीका से खबर शामल कर लेते हैं आपको बताएं अमरीका के एवान नुमाइंदिगान ने सरकारी स्था पर सल्तनते उस्मानिया को नवे की दहाई के आगास से वस्तक अर्मिनियाई कौम की नसल कुशी का मुर्तकिब करार दिया है जब के कुर्दों के ख़लाव वाजी कारवाई पर तुर्की पर पाबंदिया आइद करने की भी सिफारिश की है मजीद एहवाल इस रिपोर्ट में अमरीका के एवान नुमाइंदिगान ने सरकारी सिता पर सल्तनेते उस्मानिया को नवे की दहाई के आखास से वस्तक अर्मिनियाई कौम की नसल कुशी का मुर्टकिब करार दिया है जबके कुर्दों के खिलाफ वाजी कारवाई पर तुर्की पर पाबंदिया आयद करने की भी सिपारिश की है बेनलखवामी खबरसा अदारे के मताबक अमरीकी एवान नुमाइंदिगान में 1915 से 1923 के दर्मियां 15 लाग से जायद अर्मिनियाई मर्द, खवतिन और बच्चों के खतलियां पर सल्तनत इसमानिया को मुर्तकि ठहराएने के लिए करारदाफ पेश की गई जिसकी हमायत में 405 वोट पड़े जबके मुफास्पत में सिर्फ 11 वोट आए अलावा हज़ा अमरीकी एमाने नुमाइंदिगान ने कुर्दों के खिलाफ पौजी कारवाई पर तुर्की पर पाबंदिया आयद करने की सिफ़ारिश भी की है अमरीकी एमाने नुमाइंदिगान में तुर्की को अर्मिनियाईों की नसल कुशी पर तुर्की की मुझमत से मुझाले करारदाद पेश करने के लिए 19 परत से कोशिशें की जा रही थी जो किसी ना किसी मरहले पर डम तोड़ती जाती थी ताहम इस पर ना सिर्फ करारदाद पेश हुई है बलके उसे तालियों की गुझ में कस्त राइस से मनजूर भी कर लिया गया सल्तनत इसमानिया के हातों लाखों अर्मेनियाई बाशिंदो की हलाकत को 30 मुमालिक सरकारी स्था पर तक्रीम करते हैं जिसमें नया इजाफा अमरीका है ताहम तर्की इस इल्जाम को मस्तरित करता आया है तर्की ने अमरीकी एमाने नुमाइंदगान की करारदाद पर शदीद रद्धे अमल दिया है और जल्द ही सदर्त तयब अर्मेनियाई नसलकुशी और पाबंदियों पर पालिसी बायान जारी करेंगे याद रहे कि मगर्बी मुमालिक 1915 से 1923 तक अर्मेनिया में सल्तनित उस्मानिय पर लाकों अर्मेनियाई बाशिंदों के गतल आम का इल्जाम धरते हैं ताहम तर्की का मौकिफ है कि अर्मेनियाई कौम ने पहले आजरी मुसल्मानों की नसलकशी और उने अजर्बाईजान हिजरत पर मच्बूर किया जिसके बाद अर्मेनियाई तर्की के इलाकों पर काबिस होने की कोशिश कर रहे थे जंग अजीम अवल में तुर्की में अबाद, अर्मेनियाई, बाशिंदे, फ्रांस, बर्तानिया और रूस के हामी थे और इस दोरान होने वाली हलाकतों को बढ़ा चड़ा कर पेश किया जाता है कुछ बात कर लेते हैं, मुदी सरकार पांच अगस के स्याफ फैसले आर्टिकल 370 के खात्मे के दूसरे मरहले के तहट आज से जम्मू कश्मीर और लद्दाफ को दो हिस्सों में तक्सीम करके भारती कवनी नाफस कर रही है मजी चानते हैं इस रिपोर्ट में मुदी सरकार पांच अगस के स्याफ पैसले आर्टिकल 370 के खात्मे के दूसरे मरहले के तहट आज से जम्मू कश्मीर और लद्दाफ को दो हिस्सों में तक्सीम करके भारती गवनीन नाफस कर रही है नए कवनीन के तहट दीगर रियासतों के हिंदू शेहरियों को मकबूजा कश्मीर में जाइदाद खरीदने और मुस्तकिल रहाइश का हासल हो गया है मूदी सरकार ने कशीदगी के तनाजूर में हवाई अड़ों रेलवे स्टेशन पर हाई अलर्ट जारी कर दिया है और वादी में दफ़ा 144 भी नाफस कर दिया गया है भारत ने जमू कश्मीर के लिए गरेश चंदर और लदाफ के लिए आरके माथर को गवरनर तायोनाथ किया है वाज़ रहे कि पांच अगर से मकबूजा कश्मीर में मुसलसल 87 रोज से पौजी महासरा है और मवासलाती जराय भी मौतल है इसे के साथ ही टाक टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही मजीद खबरों अपडेश के लिए देखते रहे टाक टीवी